नमस्कार आदाप, रिहानों के चैनल मेरी कहानी मेरी जुबान में आपका स्वाधत है साल का बदलना बड़ा ही खुशी दे जाता है अपनों का बदलना तकलीफ क्यों दे जाता है क्यों नहीं हम साल के बारा महिनों की तरह एक साथ रहें हर एक शक्स को उसके बोलने का, उसके नजरिये का, उसकी सोच का इस्तक्बाल करें इसी तरह हर एक महिना प्यार से, दूसरे की नजरिये से, उसके तजर्वे से, खर में खुशिया बिखेर जाता है और पता ही नहीं चलता, एक साल कब बीत जाता है परिवार भी यही सब हम से चाता है, अलग-अलग खुश रहें पर सोच उनकी हम पे, हम से अपनी सोच को सही कहलाना चाता है साल का बदलना, खुशी और अपनों का बदलना, तकलीफ दे जाता है तो बदलाव, बदलाव जिन्दगी में हर चीज़ के लिए जरूरी है इनसान अगर अपने आप को बदलेगा नहीं, तो कैसे दूसरे के साथ, अपने आने वाली जनरेशन के साथ मैच करेगा क्योंकि हम लोग जो दौर से, जो उम्र से गुजर रहे हैं, तो हमारा तजूरबा, हमारे एक्स्पिरियंस बहुत हैं पर जो हमारी जनरेशन हैं और उनकी आने वाली जनरेशन हैं, उनके पास टेक्नॉलिजी, उनकी तजूरबा जो ये लोग गुगल माता से, गुगल से, जो ये सर्च करकर के जो हासिल करते हैं, वो भी बहुत हैं तो अब इन दोनों के बीच में क्लैश ना करते हुए, अगर हम अपनी बात उनसे कुछ कह रहे हैं, तो उसको सही तरीके से समझाने की और अपने बात उन तक कन्वे करने की कोशिश करें और उनको भी हग दें, कि भई आप अपनी बात हमें भी वो समझाओ, कन्वेर्स करो हमको कि भई ये चीज़ सही है, तो मेरे ख्याल से कहीं फिर डिफरेंसिस होएंगे नहीं, परिवार को साथ में चलने के लिए इसे साल बदलता है, हर महिने की अपनी अपनी एक खुबी ह होती है, तो साल के साथ साथ अगर परिवार भी अपने परिवार के साथ हर इनसान को, अपने बच्चों को, उनकी भूओं को, बेटी को, परिवार के हर इनसान को अगर उसका तज्वर्बा शेयर करने का मौका दे, और उसके बात को सुने और उसके हिसाब से चले, हर इनसा तो मेरे ख्याल से रिष्टे जो है बड़े ही खुबसरा तरीके से एक ही सांचे में ढ़ल जाएंगे किसी को किसी से कोई परिशानी, कोई तकलिफ नहीं होईगी और बड़े प्यार से परिवार साथ में चलेगा तो बड़लाव के साथ साथ इनसान की सोच भी बदलती है उम्र के साथ तजुर्बा है, ये बात सही है पर उस तजुर्बे के साथ हमको नई चीज़े भी अड़प्ट करनी चाहिए बस यही मेरा आज का टॉपिक है बड़लाव अगले हफ्ते फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए रहानों को इजाज़त देगे